असलाम मौलेकम एक दोस ने उनका नाम में फरिन माजीद यह मेसेच करके फोटो ज़ए इसका कटिंग और स्रेचिंग देखाता हूं यह दिखें यह कोड का का ब्रेस है। यहां से पल्टी होई है और यहां पे हलका खुपर और यहां से तक प्मेंट है कि तो फाइपिन में हम यह कप्र डालेंगे कि एक अपरा पाइपिन के लिए डालेंगे और यह में कपड़ा है हम अ पट तो हम इसको अब करते हैं देखे कवाइप काटिंग आसे होता है पूरा डेट्ल से मैं बताता हूं 55 इंच लेंद्थ है 36 इंच चेस्ट है 29 इंच बेश्ट है और 37 इंच हीप है सारे 16 सोल्डर है और सारे 22 इंच आस्तिन का लेंद्थ है और 12 इंच प्योनी है और सारे 9 इंच मोरी है साथ इंच आर्म है ऐसे पहले हम बैक को कट करेंगे मैं दो पल्ला को ऐसे बिछा लियां कि अब मैं इस प्राव फोल ने इतना कर रखाऊ आप देख सकते हैं सारे बारा इंच को फोल कर रखाऊं कर आप यह बड़ा कप्रा है लेकिन सारे बारा इंच पर फोल कर रखाऊं सबसे पहले हम उपर में निसान लाएं कि इस जगा छोटा है इसके विसे थोड़ा थोड़ा करके कट करेंगे पहले यहां तक कट करेंगे फिर इसको आगे करके नीचे कट करेंगे यहां पर एक इंच का मार्क लाएंगे यहां से एक इंच का मार्क लाएंगे यहां तक तीस इंच का मार्क लगा लेंगे यहां पर आठ इंच पर मर्क लाएंगे यह 8 इंच पर मर्क लाएंगे फिर उसके बाद है ना अग्यां तेस इंच पर मार्क लगाएंगे तो अगर लेंट ज्यादा है तो आप 16 पर भी मार्क लाएंगे लंबी लेडिस है अगर अगर मेडियम साइज है तो यह सई है ज्यादा लंबी है तो आप सारे 16 17 पर मार्क लगा सकते हैं कि अब इसको सीधा मार्क लेंगे चेश्ट है 36 इंच इसमें अभी लूजिंग नहीं रखना है चेश्ट जितना है उतना मार्क हम लगाएंगे यहां पर तो यह 29 इंच कमर है तो कुछ ज्यादा सेब आजाएगा तो हम इसको 30 इंच करेंगे और यहां पर 37 इंच है तो 37 का चौत्य हिस्सा सावा नौ इंच जाती है और इसका कंदी है अब इसको यहां से हम सीधा मार्क लगाएंगे अब यहां पर मार्क लगाएंगे आदा इंच का अब यहां से कड़ोस करेंगे अब यह मार्क यह मार्क से मिला लेंगे यहां पर आप ऐसे मार्क लगा लेंगे यह गले के लिए पॉने त्रीन इंच पर मंक लगाएंगे अब यहां यहां से यहां तक अ मार्क लगाएंगे अब इसको गंलाइ कर लेंगे चैनल इसमें सहीं कर लेंगे कि काको एक कौने वह मिलाइए यहां से औरो श्र कि अब हम कटिंग कर लेंगे अब करके देख लेंगे अब इसको ऐसे हम फोल्ड कर लेंगे अब इसको उपर करेंगे अब जादा बाहर कंटिरी में चलता है यह इसको कोट भी बोल सकते गुर्खा भी बोल सकते हैं अगर इसको पेन लिए तो गुर्खा पेने का जरूवत नहीं है गुर्खा जैसा काम करता है यह तो हम यहां तक 30 इंच का मार्क लगा लिए आदा इंच इसमें उपर जो मर्जिंग जाएंगी इसके वैसे आदा इंच रख लेंगे फाल तो अब सीधा मार्क लाएंगे अब यह में जा टेप को इस तरह हम पकड़ेंगे यहां पर एक मार्क लिए और यहां से सीधा इक मार्क लाएंगे कि यहां पर हलका गॉल रहेगा यहां से हलका गॉल रहेगा इस तरह बोल रहे हैं अभी हम इसको कट कर लेंगे कर लेंग यहां से चार इंच पर सीधा मार्क लाएंगे अब यह यह मार्क आये मार्क मिला लेंगे अब यह मार्क के इसाब से हमें मार्क उठाएंगे सबसे पहले यहां से 30 इंच पर मार्क लगा लेंगे इसको उपर चटके कट कर लेंगे अब यहां पर एक इंच पर मार्क लाएंगे अब एक इंच सिधा मार्क लाएंगे अब यहां पर पॉने छे इंच आ रही हैं तो सबसे पहले हम यहां के एक इंच एक इंच जादा रखेंगे यहां पर यह कट जाएगी एक इंच जादा रखेंगे और इक गल्ला पॉने ती इंच दिये हैं अब यहां से पॉने ती इंच गल्ला रहेगी पॉने ती इंच इंच गल्ला यह होगे अब यहां पर मार्क लगाएंगे अब यहां पर इसको हम क्रोस कर लेंगे चेस्ट है 36 इंच चौथा हिस्सा रखेंगे अइस में अब दो इंच लूजिंग रखेंगे यानि दो इंच लूजिंग रखेंगे तो चार इंच लूजिंग आएगी तेस इंच बेश्ट रहेगा इसमें भी दो इंच लूजिंग रखेंगे से तेस इंच एप रहेगी इसमें भी दो इंच लूजिंग रखेंगे और ये अब पहले हम इसको मार्क लगा लेते हैं सीधा एक मार्क लगाएंगे हम इसको अब ये मेरा चेस्ट का मार्क है अब यहां चेस्ट का मार्क है तो मैं एक इंच में दो पॉइंट रिए मर्क लाएंगे अब यहां से अन подготовija कोख को पर यक् опыт कीय ci थोड़ा आगे कर लेंगे यहां पर तो यहां के मार्क लाएंगे अब इसको बुलाई यहां से देंगे पॉनी दो इंच्ट से गुलाई देंगे इसको इस तरह गुलाई दे देंगे इसमें मार्जिंग इंता रखेंगे कभी डिलाई टाइटल तो जादा कम जादा कर सकते हैं कि देंच पर मार्ग लाएंगे यहां से देंच पर यहां से सीधा मार्ग लाएंगे तीन इंच चौला है यहां पर तीन इंच चौला है तामिस को यहां पर हल्का सेब देंगे हुआ यहां तक से देंगे इसको यहां से ऐसे श्टिट ले देंगे टेंगे अधर्ट यहां से आइसे श्टिट लेंगे तक यहां कि यहां से यह बेश्ट से थोड़ा दो इंच उपर उठाए कि यहां से हम से देंगे अधिसको में यहां एकना अधिसको हम प्रेट करने के कि बटन देंगे सारी पांच इंच पर कि यह हमारा बटन का देगा हो गई है अब यह साइड से अभी हम कप्रा को कटकर लगांगे इसको फोल्ड कर लेंगे फोल्ड करके यहां अधिस इंच से 55 लेंथ है तो यह आधा इंच बढ़के लगाएंगे 55 यहां आरा आधा इंच बढ़के लगाएंगे उपर आधा इंच मर्जिंग जाएगी अब यहां से सीधा इसके मारेंगे अब यहां देख लेंगे कितना हम रखें यहां से सारे सारे गारा आ रही है तो यहां पर सारे गारा इंच पर मार्क लाएंगे और दो इंच बढ़के लगाएंगे कम ज्यादा भी आप लगा से साइट का मार्जिंग रहेंगे अभी यहां से यह मार्क से बीच में एक मार्क लाएंगे पर यहां एक मार्क लाएंगे पर यहां पर हलका शेप देंगे सबसे पहले हम नीचे से कपरा को कट कर लेंगे आप जो इस पोर्टर विजे हैं मेरे लिए फाइस्टो पहला डिजाइन है जैसे मैं यह थोड़ा देख देके कटिंग करना पड़ता है क्योंकि नया पैटन है तो तो देखना पड़ता है क्योंकि यह मेरा पैटन बनाए और यह किसी और का पैटन है इसके विए को देखना पड़ता है अब यह बैक पल्ला में आजाएगी पांच इंच पिलाएंगे और यहां पर सारी पांच इंच रहेगा और निच्छे यहां पर छेंच आएगी अब इसको हम यहां पर मार्क लाएंगे अब यहांसे अब साइड में मार्जिंग ज्यादा रखेगा क्योंकि यह कटिंग करेंगे ना तो यहां पर एक इंच कपड़ा जाएगी इसको बनाने में तो यहां पर ज्यादा मार्जिंग रखेगा कटिंग कर्चिस में यह पल्ला घर छोटा पड़ जाएगा तो आप क्या किजिएगा यह में पल्ला सही है अब यह पल्ला को हटाके दूसरा पल्ला बैठाके से निसी तरह पल्ला कट कर लिजेगा और यहां एक इंच कपरा को ज्यादा रख दीजेगा यहां पर ज्यादा दीजेगा तो अर्जिस्ट हो जाएगी अगर को कि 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 सबसे नीचे आप 7 इंच देंगे और एक कि को है और यह एक ब्तार है कि यह आप कैसा चांटे ब्लाना यह इसको दो आश्तर वलंदी चाहते हैं जब असतर का चाहते हैं और इसका आस्तल तो आसे नि करना है तो आसे न करता का चा चाहिए दो है कि जो हैसानी से बना सकते कॉता है उसे द्ट's का कति बता देंगे अस्तर के बनाना है आपको या बीना अस्तर का बनाना एप रहना में कोमेट करके बताएं पूले आज के लिए बस इतना ही कोई भी सवाले कॉमेंट कीजिए और चैनल पर पहली बारे सेस्क्राब करें बिल का घंटे जरूबर जाए